आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, StudyIQ पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज हम एक और पॉलिटिकल थिंकर की बात करेंगे। ये सब पॉलिटिकल साइंस के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आपको पता ही होगा जिनका ऑप्शनल पॉलिटिकल साइंस होगा। तो हमने जॉन लॉक की बात की थी और आज हम Thomas Hobbes की बात करेंगे, क्योंकि इन्होंने ही पॉलिटिकल साइंस का मतलब बना बताया कि पॉलिटिकली आपके पास कितनी ज़्यादा ताकत है, पॉलिटिक्स है क्या बेसिकली। देखिए ये सारी चीजें तो पहले से थी, लेकिन पहले क्या था, लोगों को कुछ पता थोड़ी ना था। लोगों को राजा और जो जिनके पास अथॉरिटी होती थी, जो फ्यूडल लॉर्ड्स होते थे, जो पादरी होते थे, ठीक है, जो धर्म से जुड़े लोग होते थे, वही रूल करते थे। तो मेजॉरिटी ऑफ पॉपुलेशन के पास कोई राइट्स थे ही नहीं। Thomas Hobbes ने सबसे पहले बताया। लेकिन देखिए जॉन लॉक का जब मैंने लेक्चर लिया था, आप जॉन लॉक का लेक्चर देखिएगा, अगर उसके बाद आप Thomas Hobbes का लेक्चर देखें तो ज्यादा अच्छा होगा। हालांकि मुझे पहले Thomas Hobbes का लेक्चर लाना चाहिए था, उसके बाद जॉन लॉक, ठीक है। तो जॉन लॉक की अगर हम बात करें तो Thomas Hobbes की बातों को तो वो आगे ले ही गए हैं, two treatise on the government पे जो उन्होंने लिखी, लेकिन एक बात पे उनका, उन्होंने Thomas Hobbes का क्रिटिसिज्म किया। अब वो क्या था हम देखेंगे, Thomas Hobbes और जॉन लॉक को कंपेयर करेंगे। तो बहुत इंपॉर्टेंट लेक्चर होने वाला है। शॉर्ट biography Thomas Hobbes की, और उसके बाद इन्होंने जो बताया स्टेट का ओरिजिन कैसे हुआ है और राज्य होता क्यों है, इस पे हम बात करेंगे और जॉन लॉक को कंपेयर करेंगे। तो दोनों को कंपेयर करके चलेंगे, आपके सारे कंसेप्ट क्लियर। सिर को रिकनेक्ट मेरा फेसबुक पेज है, सिद्धांत अग्निहोत्री के नाम से मेरी फेसबुक प्रोफाइल है। दोनों ही जगह आप लेक्चर की पीडीएफ ले सकते हैं, सवाल भी पूछ सकते हैं। यूपीएससी के स्मार्ट कोर्सेज आते हैं दोस्तों, StudyIQ का ऐप डाउनलोड करिए, वहां से आप अवेल कर सकते हैं। ये 30 जून तक ईएमआई जो है वो 30 जून तक इसकी डेट जो है वो बढ़ गई है। उसके बाद ट्विटर पे मैं आ गया हूं, ये रही मेरी आईडी। अगर हम Thomas Hobbes की बात करें तो इंग्लैंड से बिलोंग करते थे ये। 1588 में इनका जन्म हुआ था। इनके चाइल्डहुड के बारे में ज्यादा हमको पता नहीं है, लेकिन जब इनका जन्म हुआ था ना तो इधर स्पेन इंग्लैंड में अटैक कर रहा था। जो पीरियड था, देखिए Thomas Hobbes ने एक ऐसा पीरियड देखा तो जो बहुत ही क्योटिक था। मैंने मैं जब भी फिलोसफर्स की, मैंने बहुत सारे फिलोसफर्स, सौ से ज्यादा sociologist, philosophers, political thinkers, in fact शायद कोई बचा ही नहीं है, बहुत सारे फिलोसफर्स की बायोग्राफी लेके आओ जो फेमस है, ठीक है। तो उसमें मैंने आपको एक चीज मैं हमेशा समझाता हूं कि ये लोग क्या करते हैं ना, अपने इर्द गिर्द के माहौल को देखते हैं और उसके बाद कंक्लूजन पे आते हैं। जब भी हद से ज्यादा कियोस होता है, बहुत अनस्टेबिलिटी होती है, तो थ्योरी का उदय होता ही होता है और उसी थ्योरी को बेस बना के हम नए समाज का उदय करते हैं। Thomas Hobbes जो थे वो लिबरल थिंकर थे, उन्होंने तो लिबरलिज्म बताया। अब लिबरल, देखो लिबरल जो वर्ड है ना, इसको लोग बहुत ही लूजली इस्तेमाल करते हैं। लिबरल का मतलब ये नहीं है कि आप देश को गाली दें, आप धर्म को गाली दें। You will be surprised to know कि दुनिया में सबसे ज्यादा लिबरल रिलीजन तो हिंदुइज्म है। हिंदुइज्म बहुत ज्यादा लिबरल है, समझ रहे हैं। और लिबरल के नाम पे आप किसी को गाली नहीं दे सकते। लिबरल का मतलब होता है कि सही को सही, गलत को गलत। तो एक तरीके से Thomas Hobbes ने लिबरलिज्म यानी कि लोगों के पास राइट्स हैं, लोगों के पास ताकत है और सरकार को, सरकार सर्वे सर्वा है, लेकिन सरकार और लोगों का एक कॉन्ट्रैक्ट है, आप समझ रहे हैं। तो यह बताया Thomas Hobbes ने। Thomas Hobbes का जन्म जब हुआ था तो मैंने आपको बताया कि बड़ा कियोटिक माहौल था, ठीक है। Thomas Hobbes ने वो समय देखा जब इंग्लैंड जो था वो वॉर में था और कंटिन्यूअसली वॉर में था। जब तक Thomas Hobbes जिंदा रहे तब तक स्टेबिलिटी नहीं आई थी। जॉन लॉक ने एक ऐसा समय देखा जो बहुत ही ज्यादा स्टेबल था। तो जॉन लॉक ने अपने हिसाब से उनके इर्द गिर्द जो हो रहा था उस हिसाब से उन्होंने व्याख्या की, और Thomas Hobbes उनके इर्द गिर्द जो हो रहा था उस हिसाब से व्याख्या की। लेकिन दोनों में एक चीज कॉमन है, दोनों ने लिबरलिज्म और राइट्स को प्रमोट किया। Thomas Hobbes ने बताया, बिल्कुल बताया कि नागरिक जो है वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, लेकिन नागरिक के पास राइट्स क्या होने चाहिए ये Thomas Hobbes ने नहीं बताया, ये जॉन लॉक ने बताया। तो two treatise on the government जो जॉन लॉक ने लिखी उसमें एक में, पहली में तो Thomas Hobbes को ही, Thomas Hobbes के जो वीक पॉइंट्स है उनको उन्होंने काउंटर किया है। ये मैंने आपको जॉन लॉक में बताया था। जॉन लॉक और Thomas Hobbes को हम हमेशा साथ में लेके चलते हैं, समझ रहे हैं। तो 1588 में इनका जन्म हुआ, एक बहुत ही गरीब परिवार में जन्मे, ज्यादा तो इनके बचपन के बारे में पता नहीं है। और हम ये देखते हैं कि इनके जो करियर की शुरुआत थी, इन्होंने पढ़ाई की, ठीक है, इंग्लैंड से ही पढ़ाई की, उसके बाद फिर सेंट जॉन कॉलेज गए वहां पे, फिर उसके बाद पूरा यूरोप घूमे बहुत ही, ठीक है, पूरा यूरोप घूमा और एक्सप्लोर किया। देखिए यूरोप उस समय क्या था, पूरा रेनेसा पीरियड चल रहा था, बहुत सारे पॉलिटिकल थिंकर्स ऑलरेडी आ ही चुके थे, ठीक है, और उन्होंने अपनी थ्योरीज को आगे रखा ही था। तो Thomas Hobbes ने सारी चीजों को एक्सप्लोर किया। साइंटिफिक वे में Thomas Hobbes बहुत ज्यादा बिलीव करते थे कि हर एक चीज का साइंटिफिक वे होता है। गैलीलियो गैलीली के संपर्क में आए, न्यूटन से बहुत ज्यादा प्रभावित थे Thomas Hobbes. जिस तरीके से न्यूटन ने थ्योरीज को बनाया, Thomas Hobbes भी चाहते थे कि वैसी कोई पॉलिटिकल साइंस में भी ऐसी थ्योरी निकले। अब वो Thomas Hobbes ने ही बनाई, अभी हम बताते हैं, ठीक है। तो हमें देखते हैं कि Thomas Hobbes जो थे उन्होंने अपनी पढ़ाई की और शुरुआत में ये ट्यूटर बने, ठीक है। तो इन्होंने अपने करियर की शुरुआत एज अ ट्यूटर की। देखिए होता क्या है, ज्यादातर जो बच्चे होते हैं जो बहुत बड़े बाद में चल के बनते हैं डेफिनेटली, वो अपने करियर की शुरुआत एज अ ट्यूटर ही करते हैं। मैंने भी अपने करियर की शुरुआत, हर कोई ट्यूशन पढ़ाता ही पढ़ाता है, ठीक है, 90% पॉकेट मनी के लिए और अपने ज्ञान के लिए और दूसरों को राह दिखाने के लिए भी। तो इन्होंने भी अपनी जो करियर की शुरुआत थी वो एज अ प्राइवेट ट्यूटर की थी, समझ रहे हैं। अब हम ये देखते हैं दोस्तों, वक्त आगे बढ़ता है। अब इस समय पैरेलली इंग्लैंड में क्या हो रहा है, देखिए इंग्लैंड सिविल वॉर के कगार पे है। सिविल वॉर क्या, इंग्लैंड की, इंग्लैंड क्या मतलब पूरा यूनाइटेड किंगडम या ग्रेट ब्रिटेन, ठीक है। चलो बताओ ग्रेट ब्रिटेन और यूनाइटेड किंगडम में फर्क क्या है, चलो कमेंट बॉक्स में बताओ, मैंने कई बार समझाया है, ठीक है। देखो ऐसा है कि स्कॉटलैंड, आयरलैंड, इंग्लैंड और वेल्स, ये सब कुछ ब्रिटिश आइल्स में आता है। इन्हीं के बीच में वॉर शुरू हो गई, ठीक है। कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की का यहीं से ही जन्म हुआ। मेरे दो लेक्चर है, एक घंटे का सेशन है। इंग्लैंड सिविल वॉर, बेसिकली वो वॉर्स ऑफ थ्री किंगडम के नाम से है, ठीक है। थ्री किंगडम के बीच जो वॉर हुआ, यही 1640 से लेकर 1660 तक का पीरियड, और उसके बाद ग्लोरियस रेवोल्यूशन। तो ये आप एक घंटे का दोनों को और मिला दे तो एक घंटे का सेशन है, ये StudyIQ पे अवेलेबल है, आप देख लीजिएगा, ठीक है। तो इसमें मैं इतना तो नहीं समझाऊंगा, लेकिन Thomas Hobbes ने ऐसा समय देखा, ठीक है। एक तरफ तो ये प्राइवेट ट्यूशन दे रहे थे, और प्राइवेट ट्यूशन किसी ऐसे वैसे को नहीं भैया, ये राजा को प्राइवेट ट्यूशन दे रहे थे, समझ रहे हैं ना, ये राजा के बेटे को पढ़ा रहे थे। Close contact with royal family, जो कैवेंडिश फैमिली थी ना, उनके रॉयल सन विलियम कैवेंडिश को ये पढ़ा रहे थे, ठीक है ना। अब हम ये देखते हैं कि क्योंकि इनकी रॉयल फैमिली से बहुत अच्छे कॉन्टैक्ट थे, ठीक है, तो इंग्लैंड में हो गई सिविल वॉर। इंग्लैंड में सिविल वॉर, देखिए इंग्लैंड में सिविल वॉर का कारण क्या था? पार्लियामेंट वर्सेस मोनार्की, ठीक है। राजा जो है वो निरंकुश था, पार्लियामेंट चाह रहा था कि राजा पे अंकुश लगाया जाए। स्पेन और इंग्लैंड काफी टाइम से वॉर में थे, मतलब हमेशा कुछ ना कुछ इन दोनों में मतभेद होते ही रहते थे। इधर स्पेन से वॉर चल रहा था, राजा ने क्या बोला? राजा ने बोला कि हमको पैसे चाहिए, पैसे चाहिए, पैसे चाहिए। पार्लियामेंट ने बोला पैसे तो चाहिए लेकिन चाहिए कैसे? राजा ने बोला टैक्स लगाओ। पार्लियामेंट ने मना किया कि कोई टैक्स नहीं लगेगा, लेकिन राजा माना नहीं। तो हम ये देखते हैं कि राजा और पार्लियामेंट के बीच में वॉर हो गया। राजा को जो सपोर्ट कर रहे थे उनको बोला जा रहा था रॉयलिस्ट, और बाकी ये थे नेशनलिस्ट। दोनों में वॉर हो गया, ठीक है। और हर जगह स्कॉटलैंड में भी वॉर चल रहा था। बेसिकली इसमें कैथोलिक्स वर्सेस प्रोटेस्टेंट, अगर आप बैकग्राउंड में देखें तो कैथोलिक्स वर्सेस प्रोटेस्टेंट, जो कैथोलिक्स थे वो राजा को सपोर्ट कर रहे थे, बाकी प्रोटेस्टेंट थे। अब देखिए ये सब मैंने कवर किया, जैसा कि मैंने बताया वो दो लेक्चर आप जरूर देख लीजिएगा, तो मैं इसमें इतना डीप नहीं जाऊंगा, हम पॉलिटिकल philosophy समझ रहे हैं। तो ये Thomas Hobbes ने पूरा एरा देखा, ये समझ रहे थे कि राजा इतना निरंकुश क्यों है और लोगों में इतनी ज्यादा प्रॉब्लम क्यों है। तो दोनों लोग आपस में भिड़ गए और अल्टीमेटली 1648 में राजा को खत्म कर दिया यहां पे, और 12 साल के लिए पहली बार जो यूनाइटेड किंगडम है वो रिपब्लिक हो गया। 1648 से लेकर 1660 तक ओलिवर क्रॉमवेल जिनके पास आर्मी थी उन्होंने रूल किया। 1660 में यह फिर खत्म हुआ और उसके बाद दोबारा मोनार्की रिस्टोर की गई और अल्टीमेटली 1628 में ग्लोरियस रेवोल्यूशन आया। ये चीज आप समझे, ठीक है। तो हालांकि ये देख नहीं पाए क्योंकि 1679 में Thomas Hobbes की मृत्यु हो गई, तो रेवोल्यूशन, ग्लोरियस रेवोल्यूशन है जिसको ब्लडलेस रेवोल्यूशन 1688 का बोला जाता है, इंग्लैंड में जो आया, उसमें बेसिकली कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की आ गई कि राजा खाली नाम मात्र का रह गया। तो Thomas Hobbes के इर्द गिर्द जो युद्ध चल रहा था वो Thomas Hobbes ने स्टडी किया कि प्रॉब्लम क्या है, लोग इतने ज्यादा नाराज क्यों है, और स्टेट एक्चुअली में स्टेट का दायित्व क्या है, क्या स्टेट करती है, राज्य करता क्या है, ये सब Thomas Hobbes ने समझा। तो Thomas Hobbes ने इसी दौरान काफी कुछ लिखा, the elements of law, natural and politic. हालांकि ये पब्लिश नहीं हुआ, बाद में इसकी पायरेटेड कॉपी पूरे यूरोप में बिकी, ठीक है। इनका सबसे बेहतरीन काम था leviathan, ठीक है, ये सबसे बेहतरीन काम था जो इन्होंने लिखा, और इसी में इन्होंने अपनी पॉलिटिकल philosophy को समझाया, साइंटिफिकली समझाया इन्होंने बेसिकली, समझ रहे हैं, सरकारों को समझाया और सरकार और जो सिटीजन है, जो नागरिक है, उनके बीच में रिश्ता क्या है वो बताया, ठीक है। तो हम ये देखते हैं जब सिविल वॉर हो रहा था तो क्योंकि Thomas Hobbes जो रॉयल फैमिली थी उसके काफी करीबी थे, तो इनकी जान पे खतरा था कि पार्लियामेंट इनको मरवा देगा, तो ये पेरिस भाग गए, समझ रहे। फ्रांस जो है वो कैथोलिक्स, पूरा कैथोलिक था, तो पेरिस भाग गए, ठीक है। उसके बाद जब सिविल वॉर खत्म हुआ तो बड़ी मुश्किल से ये वापस आए, लेकिन उसके बाद भी जीवन इतना आसान नहीं था। पार्लियामेंट से इनके कॉन्फ्लिक्ट बने ही रहे। पार्लियामेंट चाहता था कि Thomas Hobbes को किनारे कर दिया जाए, तो कॉन्फ्लिक्ट बने रहे। और उसके बाद इन्होंने पढ़ाया भी, और अल्टीमेटली 1679 में Thomas Hobbes का देहांत हो गया, समझ गए। चलिए अब हम बात करते हैं Thomas Hobbes की philosophy की। ये हमने शॉर्ट biography देख ली। Thomas Hobbes को founders of modern political philosophy बोला जाता है, समझ रहे हैं। 1651 में जो इन्होंने बुक लिखी, जो इन्होंने इनकी बुक प्रकाशित हुई leviathan, उसमें इन्होंने सोशल कॉन्ट्रैक्ट थ्योरी, बताइए एक और फिलोसफर ने सोशल कॉन्ट्रैक्ट थ्योरी इस पे पूरा एक ट्रीटाइज लिखा, वो कौन थे ये भी आपको मुझे कमेंट बॉक्स में बताना है। उनकी भी biography मैंने रिव्यू की है, ठीक है। तो सोशल कॉन्ट्रैक्ट को इन्होंने बताया, ठीक है। अब ये सोशल कॉन्ट्रैक्ट था, अभी तो हम इसमें आते हैं थोड़ी देर में। और इन्होंने पॉलिटिकल philosophy को समझाया। बाकी इन्होंने साइंस पे भी बहुत ज्यादा काम किया, फिजिक्स के तो दीवाने थे ये, थियोलॉजी, एथिक्स, ज्यूरिस्प्रूडेंस, इन सब पे काम किया इन्होंने, ठीक है। तो भैया अगर इनकी पॉलिटिकल थ्योरी की बात करें तो सबसे पहले तो ये स्टेट है क्या, राज्य क्या है, इतना ज्यादा कियोटिक माहौल था, राज्य क्या है और राज्य का मोटिव, एम क्या होता है, समझ रहे हैं। तो इन्होंने ये चीज समझाने की कोशिश की। इन्होंने बताया, अगर हम Thomas Hobbes की बात करें, ये बताते हैं कि अगर मान लो कोई लॉ ना हो, कोई राजा ना हो, कुछ भी ना हो, तो क्या होगा। पहले के जमाने में ले चलते हैं, जब इंसान जो है उसको अपनी ताकत का एहसास हुआ था, लेकिन कोई राजा नहीं था। मतलब इंसान जो है, पहले क्या थे हम, फूड गैदरर्स थे, हंटर्स थे, हम गुफाओं में रहते थे। तब क्या था, तब कोई राजा नहीं था, सोसाइटी इवॉल्व हो रही थी, कोई मोनार्की नहीं थी, कोई किंगडम्स नहीं थे, ठीक है, कोई लॉ नहीं था।
लेकिन उसके बावजूद लोगों को एहसास था कि उनके पास भी कुछ राइट्स हैं, और इस राइट को किसने दिया है? नेचर ने। आप समझ रहे हैं, कुछ भी नहीं, जीरो से शुरू हुआ है, समाज इवॉल्व हो रहा है, कुछ भी नहीं था, कोई राजा नहीं, कोई रूलर नहीं, नथिंग, कोई किताब नहीं, सिर्फ इंसान था। लेकिन इस इंसान को नेचर ने कुछ राइट्स दिए हैं, समझ रहे हैं, नेचर के राइट्स हैं इस इंसान के पास, ठीक है। अब जॉन लॉक इस नेचर राइट, ये जो नेचुरल राइट्स है, इस पे बहुत ज्यादा बल देते हैं। Thomas Hobbes इस नेचर के राइट्स पे, जो नेचर ने हमको नेचुरल राइट्स हैं, उस पे इतना बल नहीं देते हैं। Thomas Hobbes का यह कहना है कि ये नेचुरल राइट्स जो होते हैं ना, ये सबके पास होते हैं, ठीक है। तो पहले क्या होता था, पहले हम जिंदा रहने के लिए स्ट्रगल करते थे और जिंदा रहने के लिए हम कुछ भी कर सकते थे, ठीक है, और अपने राइट्स का यूज भी करते थे, ठीक है। अब इसी दौरान क्योंकि कोई लॉ नहीं था, आप खुद सोचिए कि एक, मान लीजिए एक दिन के लिए, ठीक है, एक दिन के लिए सारे कानून हटा लिए जाए, अभी अगर प्रेजेंट सिचुएशन की बात करें, सब लॉ खत्म कर दिया जाए, कोई संविधान नहीं, कुछ भी नहीं, कोई रूलर नहीं, कोई प्रधानमंत्री नहीं, तो क्या होगा? क्या होगा? कियोटिक माहौल, यहां पे झगड़े होंगे, यहां पे एनार्की फैलेगी, लोग एक दूसरे का कत्ल कर देंगे। अभी क्या होता है, अगर मान लीजिए कि आप किसी दुकान पे गए और अगर कोई किसी बात को लेकर झगड़ा हो गया तो क्या होता है, आप बोलते हैं ना कि चलो पुलिस के पास चलो या तुम्हारी कंप्लेन कर दूंगा। लेकिन अगर कोई लॉ नहीं होगा तो क्या आप बोलेंगे, लेके आएंगे लाठी या कुछ भी, सर फोड़ देंगे उसका, और यह बिल्कुल सही नहीं है। तो क्या हो जाएगा, एक तरीके से कियोटिक माहौल हो जाएगा, हर तरफ लड़ाई झगड़ा, हर तरफ इनसिक्योरिटी, हर तरफ हर तरफ नफरत ही नफरत और हर तरफ हिंसा होगी। कोई भी किसी को मार देगा क्योंकि कोई लॉ नहीं है। आपके पास नेचुरल राइट है, लेकिन यहां पे Thomas Hobbes एक और चीज कहते हैं कि इंसान को एहसास तो है। देखो जॉन लॉक क्या कहते हैं, जॉन लॉक ये बोलते हैं कि भले ही इंसान कितना भी स्वार्थी हो, कितना भी ग्रीडी हो, बट वो रैशनल होता है, कहीं ना कहीं उसमें अच्छाई छुपी होती है। यही Thomas Hobbes भी कहते हैं, भले ही कितनी भी हिंसा हो लेकिन कहीं ना कहीं रैशनैलिटी तो है, तभी तो हम सर्वाइव किए ना। अगर हम यहां पे हैं, ठीक है, और समाज हमारा अच्छा है, है तो अच्छा, कुछ भी कहिए, तो क्यों है? क्योंकि हमारे अंदर रैशनैलिटी है, ठीक है, हम रैशनल है, इसीलिए हम सर्वाइव किए हैं। लेकिन मान लो अगर कोई भी लॉ नहीं होगा तो क्या होगा, लोग एक दूसरे से लड़ेंगे, लेकिन रैशनल रहेंगे, लेकिन फिर भी लड़ाई होगी, बहुत तगड़ी लड़ाई होगी, कोई जस्टिस, कुछ, कोई जस्टिस, कोई इंसाफ नहीं होगा, बहुत बड़ी प्रॉब्लम, समझ रहे हैं। तो इस चीज को कंट्रोल करने के लिए राज्य का होना बहुत ज्यादा जरूरी है, समझ रहे हैं। अब यहां पे Thomas Hobbes बताते हैं कि क्योंकि हमारे पास, हम रैशनल हैं, हमारे पास बुद्धि है, लेकिन यह बुद्धि भ्रष्ट हो सकती है अगर कोई लॉ नहीं होगा। तो लॉ को फॉलो करने के लिए हमको अपने नेचुरल राइट्स को त्यागना पड़ता है। यह चीज आप समझे, समझे कि नहीं कि हमको अपने नेचुरल राइट्स को त्यागना पड़ेगा अगर हमको अच्छा समाज बनाना है। समझ रहे हैं? और यहां पे अच्छे समाज से मतलब क्या है? अच्छा समाज बनाएगा कौन? अच्छा समाज बनाएगी, बहुत इंपॉर्टेंट चीज बताने जा रहा हूं, सरकारें। यानी कि यहां पे सरकार को बहुत ज्यादा बल दिया है, गवर्नमेंट को बहुत ज्यादा बल देते हैं, इंडिविजुअल को भी देते हैं। इन्होंने यह बताया है कि सरकार और इंडिविजुअल के बीच में, सिटीजन्स के बीच में सोशल कॉन्ट्रैक्ट होता है। ये दोनों कॉन्ट्रैक्ट में बंधे हुए हैं, दोनों के बीच समझौता है, ये सामाजिक समझौता है एक तरीके का कि सरकार जो है वो लोगों के लिए काम करेगी, लेकिन लॉ को सुनिश्चित करना, लोगों का प्रोटेक्शन, सब कुछ सही चल रहा है कि नहीं, वो सरकार के ऊपर है और वो सरकार डिसाइड करेगी। अब इसी सोशल कॉन्ट्रैक्ट में सरकार का काम बहुत ज्यादा अहम हो जाता है। सरकार इसीलिए होती है ताकि लॉ एंड ऑर्डर बना रहे, ठीक है। लेजिस्लेटिव, जुडिशरी और एग्जीक्यूटिव इसीलिए होते हैं ताकि लॉ एंड ऑर्डर बना रहे, समझ रहे हैं, और लोग जो हैं लड़ाई नहीं करें। अब देखिए यहां पे Thomas Hobbes जिस तरीके से इंग्लैंड में सिविल वॉर चल रहा था, उसी तरीके से ये सोसाइटी को समझा रहे कि सोसाइटी भी बहुत क्योटिक है। क्यों? क्योंकि Thomas Hobbes के इर्द गिर्द जो समाज है वो बहुत ज्यादा क्योटिक है। तो उसी हिसाब से सोशल कॉन्ट्रैक्ट थ्योरी या फिर आ, अपने जो समाज उनके इर्द गिर्द चल रहा है अपनी थ्योरी को समझाते हैं अपनी किताब leviathan में। समझ रहे हैं कि सामाजिक बहुत, समाज जो है वो बहुत क्योटिक होता है, प्रॉब्लम हो सकती है अगर कोई लॉ ना हो, लेकिन ये लॉ कौन लेके आएगा? ये लॉ सरकार लेके आएगी। तो सरकार की इज्जत करनी चाहिए। अब सरकार कोई भी हो सकता है, सरकार तीन तरीके की, या तो सरकार क्या होगी, या तो मोनार्की होगी, समझ रहे हैं, एब्सोल्यूट मोनार्क, एक राजा होगा, ठीक है, या फिर कोई डिक्टेटर होगा, ठीक है, या फिर डेमोक्रेसी होगी, लेकिन सरकार होगी। और ये क्या करेंगे, ये जो सॉवरेन है, समझ रहे हैं, ये जो पावरफुल अथॉरिटी है, जो सरकार है, जो सॉवरेन है, वो ये सुनिश्चित करेगी कि लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन रहे। और यहां पे लोगों के पास भी राइट्स है, ऐसी बात नहीं है, लोगों के पास बिल्कुल राइट्स हैं, लेकिन वो राइट्स कौन डिसाइड करेगी? वो सरकार डिसाइड करेगी। और यहां पे लोगों को अपने नेचुरल राइट्स को त्यागना पड़ेगा अगर लॉ को फॉलो करना है, वरना तो हर जगह कियोस होगा। अब जॉन लॉक जो हैं वो बिल्कुल उल्टा बताते हैं। जॉन लॉक बताते हैं कि यहां पे सरकार जो है, सरकार लोगों की बपौती नहीं है, लोगों की बपौती है, ठीक है। सरकार जो है वो लोगों के हिसाब से काम करेगी। लोग जो है वो सरकार को स्टैब्लिश करते हैं, और लोग इसलिए स्टैब्लिश करते हैं ताकि नेचुरल लॉ में जो कंफ्यूजन है ना उसको सॉर्ट आउट किया जा सके। नेचुरल लॉ की डेफिनेशन जो है वो हर किसी के लिए अलग अलग होगी। अगर आपसे कोई पूछे कि आपके आपके हिसाब से क्या है नेचुरल लॉ, तो आप कुछ अलग बताएंगे, किसी और से पूछे तो कुछ अलग बताएगा, समझ रहे हैं? मैं मुझसे पूछे तो मैं कुछ अलग बताऊंगा। तो जॉन लॉक क्या बोलते हैं? जॉन लॉक बोलते हैं कि इसीलिए यूनिफॉर्मिटी लाने के लिए ये कंफ्यूजन क्रिएट करता है। तो यूनिफॉर्मिटी लाने के लिए क्या है, सरकारें आती हैं, सरकारों को हम काबिज करते हैं ताकि यूनिफॉर्मिटी बनी रहे। ये चीज आप समझे, नेचुरल लॉ में कोई कंफ्यूजन हो, जैसे सरकार है, सरकार ने संविधान बना दिया, ठीक है, हमारा संविधान बना हुआ है। अब हमारा संविधान बना है तो वो संविधान सबके लिए एक है, समझ रहे हैं? उसमें बहुत सारे नेचुरल लॉ हैं, फंडामेंटल राइट्स भी एक तरीके का, अब भाई नेचुरल लॉ है कि नहीं, नेचर ने आपको दिया है। तो अगर हम बात करते हैं जॉन लॉक की, तो वो बिल्कुल उल्टा बताते हैं। वो बताते हैं कि सरकार जो है, सरकार सिर्फ और सिर्फ लोगों के लिए है और लोगों के हिसाब से काम करेगी। जॉन लॉक तो ये तक बोल देते हैं कि सरकार अगर लोगों के हिसाब से काम नहीं करे तो लोग विद्रोह कर दे, समझ रहे, ये तक बोल देते हैं। लेकिन Thomas Hobbes यहां पे सरकार को ज्यादा अथॉरिटी देते हैं कि लोगों को सरकार के हिसाब से रहना पड़ेगा, और यही जो है एब्सोल्यूट सॉवरेन है और यही लॉ को एनफोर्स करेंगे। आप समझ रहे हैं? और सरकार सॉवरेन कौन हो सकता है? मोनार्की हो सकती है, एरिस्टोक्रेसी हो सकती है, डेमोक्रेसी हो सकती है, डिक्टेटरशिप हो सकती है, लेकिन यहां पे सरकार की बात को मानना पड़ेगा लोगों को। आप समझ रहे हैं? तो ये सोशल कॉन्ट्रैक्ट, ये Thomas Hobbes का सोशल कॉन्ट्रैक्ट है। अब Thomas Hobbes बोलते हैं कि कब लोगों को मानना नहीं चाहिए सरकार की बातों को, जब सरकार जो है वो डेस्पोटिक हो जाए, मतलब सरकार आपकी जान लेने पे तुली हुई हो, तब अगर सरकार किसी इंसान को मार रही हो तब यह बिल्कुल छूट है कि इंसान जो है वो सरकार के खिलाफ खड़े हो जाए। समझ रहे हैं? अगर सरकार हमारी हमारी जिंदगी को धमका रही हो, हमको मारना चाह रही हो, तब हम सरकार के खिलाफ खड़े हो सकते हैं, वरना जितनी भी सिचुएशन है हमको सरकार की बात माननी पड़ेगी। समझ रहे हैं? तो ये Thomas Hobbes का पॉलिटिकल थॉट था और जॉन लॉक बिल्कुल इसके अलग बताते हैं। हालांकि जॉन लॉक भी इसी थ्योरी को तो आगे ले जाते हैं ना, वो भी राज्य और नागरिक के बीच में कंसेंसस है, ठीक है, एग्रीमेंट है, वो भी यही बताते हैं, लेकिन वो इस बात से ज्यादा इत्तेफाक नहीं करते कि जो नेचुरल राइट्स है उनको ताक पे रख दो, ठीक है, बल्कि वो नेचुरल राइट्स को और इंडिविजुअल को बहुत ज्यादा तवज्जो देते हैं अगर जॉन लॉक की बात करें तो। ये चीज आप समझे, बहुत बढ़िया ये लेक्चर था दोस्तों। I hope इसमें कोई भी कंफ्यूजन आपको नहीं रही है। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing off.